हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आप लोग की इंश्योरेंस की क्लासेस चल रही थी। जैसे प्रीवियस वीडियो में हमने पढ़ा था कि जो life insurance policy होती है क्या रहती है, किस तरह से इंपॉर्टेंट होती है, ज़रूरी होती है। आज के वीडियो में हम उसी के आगे पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर की types of life insurance policies and annuity payments. बहुत इंपॉर्टेंट है ये जानने के बाद लाइफ इंश्योरेंस क्या होता है और पॉलिसीज के बारे में भी जानना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे आपके लॉन्ग क्वेश्चन बनते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले जिन बच्चों ने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी लाइक कर दीजिएगा और फ्रेंड्स साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। क्या होती है जीवन बीमा पॉलिसी? तो आप समझ ही गए थे, जो लाइफ से रिलेटेड पॉलिसीज ली जाती है, क्योंकि बीमा जो होता है दो तरह का होता है, एक लाइफ का होता है और एक साधारण बीमा होता है। तो ये क्या होंगी, एक तरह का आज के टाइम में तो एक बिजनेस बन चुकी है, व्यवसाय बन चुकी है, एक बड़े पैमाने पर ये व्यवसाय चल रहा है। इनकी क्या क्या योजनाएं होती हैं, इंपॉर्टेंट यहाँ से ही आ जाता है आपका। तो सबसे पहले हो जाती है होल लाइफ, यानी कि आजीवन बीमा होता है, बंदोबस्ती इंडोमेंट होता है और अवधि होता है। क्या होता है आजीवन बीमा? जब पूरे जीवन के लिए, पूरे लाइफ जो होती है उसके लिए लिया जाता है तो वो आजीवन बीमा पॉलिसी हो जाएगी कि केवल मृत्यु होने पर ही भुगतान करना। बंदोबस्ती में क्या रहता है कि एक निश्चित अवधि के लिए, एक निश्चित टाइमिंग के लिए लिया जाता है, जैसे कि एफडी है, एफडी फिक्स डिपॉजिट कराते हैं 5 साल का, 10 साल का, 15 साल का। वही चीज़ यहाँ पर भी रहती है कि एक निश्चित अवधि तक की बीमा पॉलिसी ली जाती है। व्यक्ति की मृत्यु होने या न होने से उससे फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन अगर बीमा की अवधि के अंदर, जैसे 10 साल का लिया गया है बीमा, और उस 10 साल की अवधि में ही जो बीमादार होगा, जिसका बीमा किया गया है, उसकी डेथ हो जाएगी, मृत्यु हो जाती है, या फिर बीमे की अवधि समाप्त हो जाएगी पहले, तो उसको बीमित रकम दे दी जाएगी। फिर आ जाता है अवधि टर्म बीमा। इसमें क्या रहता है, एक निश्चित अवधि, लेकिन इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या रहता है, ये अल्प अवधि के लिए होता है, शॉर्ट टर्म के लिए किया जाता है। इसमें बीमा की अवधि में यदि बीमादार की मृत्यु हुई तब बीमित रकम का भुगतान होता है, किंतु यदि बीमा की पूरी अवधि तक बीमादार जीवित रहता है तब बीमा संस्था भुगतान करने के दायित्व से मुक्त हो जाती है। यहाँ पर क्या होता है, तो ये इस तरह से रहेगी कि उस शॉर्ट टर्म में अगर जो बीमा करा रहा है व्यक्ति, उसका बीमा हो रहा है, अगर उसकी डेथ हो जाती है तो पेमेंट करेगी वो कंपनी, लेकिन अगर नहीं होती है तो उसके बाद वो अपने दायित्व से मुक्त हो जाएगी। तो यहाँ पर इसलिए बेटर ऑप्शंस जो रहते हैं वो आपके इंडोमेंट बीमा रहता है और लाइफ इंश्योरेंस जो होल लाइफ का होता है वो रहेगा। फिर आएगा कि आजीवन बीमा और बंदोबस्ती बीमा को स्थायी बीमा भी, परमानेंट इंश्योरेंस भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें क्या है, फैसिलिटीज आपको ज़्यादा मिल जाती हैं। क्योंकि अवधि बीमा की तुलना में ये दीर्घकालिक बीमा योजना है, इनमें बीमित रकम का भुगतान कभी न कभी अवश्य ही होता है। जैसे कि मैंने बताया था, या तो मृत्यु हो जाएगी या तो अवधि जब पूरी हो जाएगी उसके बाद। दूसरी ओर जो अवधि बीमा होगा वो अस्थायी है, टेम्परेरी इंश्योरेंस है, क्योंकि अपेक्षाकृत अल्प अवधि का बीमा होता है और इसमें अवधि बीत जाने पर बीमित रकम का भुगतान नहीं होता, जो इम्पोर्टेंट करने वाली पॉइंट है।
कि जो टर्म इंश्योरेंस होता है, अवधि अगर समाप्त हो जाती है, उसमें किसी व्यक्ति की मृत्यु नहीं होती है तो वहाँ पर उसको भुगतान नहीं दिया जाएगा। तो ये तीन हो जाते हैं आपके तरीके या योजनाएं जिनके बेसिस पे आगे बीमा की पॉलिसीज होती हैं। क्या होती हैं ये देखते हैं। आजीवन बीमा पॉलिसीज कौन कौन सी होती हैं? तो पहले तो उपयुक्तता है कि क्यों उपयुक्त हैं, तो सुरक्षा के लिए और संपदा कर का भुगतान करने के लिए या फिर किसी को उपहार या दान देने के लिए भी एक निश्चित धनराशि का प्रबंध करना चाहते हो, वहाँ पर ये पॉलिसी अच्छी होती है। अब ये कितने तरह की होंगी? तो साधारण होती हैं, सीमित समुदाय होती हैं और परिवर्तनीय होती हैं। डिटेल में समझ लेते हैं। जो ऑर्डिनरी होल लाइफ पॉलिसी होती है इसमें क्या रहेगा कि इस पॉलिसी को प्रायः मृत्युपरांत संपदा कर, स्टेट ड्यूटी का भुगतान करने या पारिवारिक सुरक्षा व्यवस्था के उद्देश्य से लिया जाता है। इसमें बीमादार को नियमित रूप से तब तक प्रीमियम देते रहना होता है जब तक कि वो जीवित रहे, यानी कि पूरे लाइफ टाइम ही प्रीमियम देना पड़ता है। जब व्यक्ति की मृत्यु होती है उसके बाद जो भी पूरी राशि होती है वो उसके परिवार को या जो भी व्यक्ति नॉमिनी होता है उसको मिल जाती है। फिर आ जाएगा सीमित समुदाय आजीवन पॉलिसी। इसमें क्या रहता है कि जो बीमादार होता है अपनी आजीवन पॉलिसी प्रीमियम का भुगतान 70 वर्ष या इससे कम आयु तक सीमित रखना चाहता है, उसके लिए पॉलिसी उपयुक्त, यानी कि वो पूरी लाइफ नहीं देना चाहता प्रीमियम, सिर्फ 70 वर्ष की अवधि या उससे भी कम तक ही देना चाहता है, तो वहाँ पर ये वाली पॉलिसी उपयुक्त रहती है। फिर आ जाएगा परिवर्तनीय आजीवन policy, commutable whole life policy. ये क्या है? ये लाभ रहित है, इसमें लाभ नहीं होता। इसमें सुविधा दी जाती है, वो चाहे तो पॉलिसी के चालू होने के 5 वर्षों के बाद इसे किसी भी व्यक्ति के लाभ रहित या लाभ सहित बंदोबस्ती बीमा में परिवर्तित करा ले, या फिर बंदोबस्ती पॉलिसी परिवर्तित कराते समय पुनः डॉक्टरी परीक्षा नहीं करानी होगी। जैसे मैंने पिछली बार वीडियो में आपको बताया था कि क्या प्रोसेस होती है, तो उसमें मेडिकल आपका सर्टिफिकेट भी रखता है। और बीमादार से पिछले 5 वर्ष की प्रीमियम की शेष रकम नहीं ली जाएगी। इसे वैकल्पिक आजीवन पॉलिसी भी कहते हैं। तो ये हो जाएंगे कौन सी जो आजीवन बीमा पॉलिसी होती हैं, उसके 3 टाइप रहते हैं। तो क्या रहती है कि इसके अंतर्गत एक निश्चित अवधि कितनी रहेगी, 10, 20 या 30 वर्ष की रहती है। इसमें ही बीमा कराया जाता है, यानी मृत्यु होने तक नहीं होता, अवधि रहती है एक, अभी लॉन्ग टर्म की अवधि रहेगी उस अवधि तक, या फिर उसकी मृत्यु हो जाना, दोनों पॉइंट रहेंगे इसमें। दोनों में डिफरेंस बताया गया है कि क्या है कि आजीवन बीमा में बीमित रकम मृत्यु होने पर ही मिलेगी, लेकिन जो बंदोबस्ती बीमा होता है अवधि बीत जाने के बाद या फिर अगर उस अवधि के अंदर भी मृत्यु हो रही है या पूरी 10 वर्ष के लिए ली गई तो 10 वर्ष की अवधि के बाद जो भी रकम का बीमा कराया जाता है वो राशि मिल जाती है। फिर आएगा आजीवन बीमा करने वाले का मूल उद्देश्य होता है कि मृत्यु हो जाने पर धनराशि का प्रबंध करना, कि अगर व्यक्ति की मृत्यु हो जा रही है तो उसने इतनी प्रीमियम की राशि जमा कर दी होगी, इतने का बीमा लिया है कि उसके बाद को काफ़ी धनराशि मिल जाती है, तो उसके जो भी होते हैं, जो उसके दायित्व हैं या उसमें के जो भी आगे की जनरेशन है उसके लिए ईजी हो जाता है लाइफ को जीना। लेकिन बंदोबस्ती बीमा जो होता है कार्यान्वयन इस बात में ध्यान रखता है कि उसे स्वयं अपने जीवन काल में ही धनराशि की आवश्यकता पड़ेगी। तो वहाँ पर अगर 10 साल के लिए 10 साल के अंदर उसको मृत्यु नहीं होगी तो 10 वर्ष बाद जब उसको मिल जाएगी वो राशि, तो उसका यूज वो खुद के लिए भी कर सकता है। थर्ड है कि आजीवन बीमा की अवधि सबसे लंबी होती है। लंबी का क्या है, पूरे लाइफ भर के लिए ही होती है, कोई वर्ष उसके निश्चित ही नहीं है कि किसी की लाइफ कितनी होगी। लेकिन जो बंदोबस्ती वाला होगा उसमें एक आपका टाइम लिमिट रहती है, एक अवधि होती है, लेकिन वो लॉन्ग टर्म की रहती है, शॉर्ट टर्म नहीं होती। फिर आ जाएगा आजीवन बीमा के प्रीमियम दर बंदोबस्ती बीमा की दर की तुलना में कम रहती है, क्योंकि लाइफ टाइम तक देना होता है, जब तक व्यक्ति के जीवन रहेगा, इसलिए उसकी दर कम रखी जाती है। और जो बंदोबस्ती बीमा होता है एक अवधि निर्धारित है, इसलिए प्रीमियम की दर ज़्यादा होती है। तो ये डिफरेंस हो जाएंगे दोनों के बीच में। अब बंदोबस्ती बीमा कितने तरह का होता है, तो पहला तो है साधारण होता है, 6 टाइप से रखें। पहला इसमें हो जाएगा साधारण बंदोबस्ती पॉलिसी। इसमें क्या रहता है कि एक निश्चित अवधि की पॉलिसी ली जाएगी और ये वाला जो बीमा होता है ज़्यादा प्रचलित होता है। इसमें प्रीमियम देने का दायित्व बीमा अवधि तक सीमित रहता है और इस बीच बीमादार की अगर मृत्यु हो जाती है तो दायित्व समाप्त हो जाता है। यहाँ पे सिंपल सा ही फॉर्मूला रहेगा, सिंपल से ही रूल्स रहते हैं जो आपके नॉर्मल इंश्योरेंस में होते हैं। फिर आ जाएगा सीमित समुदाय बंदोबस्ती पॉलिसी। इसमें क्या रहेगा कि एक कम से कम अवधि निर्धारित हो जाती है, उस अवधि तक ही प्रीमियम को देना होता है, उसके बाद प्रीमियम का दायित्व से मुक्त हो जाता है। जैसे कि अगर 10 वर्ष की, जैसे उन्होंने बताया जो एग्जाम्पल में, मान लीजिए कि 25 वर्ष की बीमादार 35 वर्ष की बंदोबस्ती पॉलिसी ले रहा है, लेकिन प्रीमियम की जो देगा वो सिर्फ 20 वर्ष तक ही करेगा, यानी बाकी के जो 15 वर्ष होंगे उसमें उसको प्रीमियम नहीं देना है। तो उसके बीच में अगर मृत्यु हो रही है तो पूरा अमाउंट मिल जाएगा, या 35 साल जब गुजर जाएंगे तो उसके बाद पूरा अमाउंट दे दिया जाता है। फिर आ जाता है विलंबित बंदोबस्ती पॉलिसी, डिफर्ड इंडोमेंट पॉलिसी। इसमें क्या रहेगा कि ये सिंपल जो आपकी है ये ऑर्डिनरी इंडोमेंट पॉलिसी उसी की तरह ही होती है, केवल डिफरेंस क्या होगा कि बीमा अवधि में बीमादार की मृत्यु होने पर बीमा का रुपया तुरंत देय नहीं होता, वरना बीमा की अवधि के पूरा होने के बाद ही मिलता है। उसमें तुरंत मिल जा रहा था। इसमें क्या होगा कि जितने वर्ष का, जैसे 20 वर्ष का कराया गया है बीमा और 15 वर्ष पर ही मृत्यु हो जा रही है, तो बाकी के 5 वर्ष जब बीत जाएंगे उसके बाद ही अमाउंट मिलेगा। नेक्स्ट हो जाएगा शुद्ध बंदोबस्ती पॉलिसी, प्योर इंडोमेंट पॉलिसी। इसमें क्या रहेगा कि इसमें यह शर्त रहती है कि जो बीमित अवधि में यदि बीमादार जो उसकी मृत्यु हो जाती है तब बीमा संस्था बीमा की रकम देने के दायित्व से मुक्त हो जाती है। इसमें जैसे कि जो टर्म इंश्योरेंस था कि अवधि बीत जाती है उसके बाद जो कंपनी होती है वो राशि नहीं देगी, ऐसे ही इसमें भी रहता है कि अगर जो अवधि है बीमित अवधि में यदि बीमादार की मृत्यु हो जा रही है तब बीमा संस्था बीमा की रकम देने के दायित्व से मुक्त हो जाएगी, तो कोई राशि वो नहीं देती। इस पॉलिसी के अंतर्गत बीमित रकम तभी मिल सकती है जब बीमादार बीमा अवधि पूरी होने तक जीवित रहेगा। ऐसे 20 वर्ष के लिए है, 20 वर्ष गुजर गए तो 20 वर्ष के बाद वो राशि पूरी उसको मिल जाएगी। फिर आ जाता है दुगना बंदोबस्ती पॉलिसी, डबल एंडोमेंट पॉलिसी। इसमें क्या रहता है कि बीमा अवधि में बीमादार की मृत्यु होने पर साधारण बंदोबस्ती पॉलिसी की भांति बीमा की रकम तुरंत दे दी जाती है, किंतु यदि अवधि पूर्ण होने तक बीमादार जीवित रहा तब बीमा की दुगनी रकम दी जाएगी। यानी कि अगर जो बीमा की अवधि रहेगी उसके बीच में ही डेथ हो जाती है तो जितने का बीमा कराया गया था वो पूरी राशि दे दी जाएगी, लेकिन अगर वो पूरी अवधि तक जीवित रहता है, मृत्यु उसकी नहीं होगी, तो उसके बाद जो राशि दी जाएगी वो डबल दी जाती है। तो काफ़ी अच्छी रहती है ये वाली पॉलिसी भी। जो कि 6 प्रकार थे, तो 6 इसका क्या है, संयुक्त जीवन बंदोबस्ती policy, joint life endowment policy. इसमें क्या रहेगा, ये पॉलिसी एक से अधिक जीवनों का संयुक्त बीमा कराने में प्रयुक्त होती है, यानी कि एक से ज़्यादा लोगों का बीमा इसमें कराया जाता है। इसकी शर्तें क्या रहेंगी कि बीमा अवधि में संयुक्त बीमादारों में किसी की मृत्यु हो जाने पर या फिर अवधि बीत जाने पर बीमित रकम का भुगतान होता है। यानी कि जैसे 3 व्यक्तियों का एक साथ बीमा कराया गया है तो किसी एक की मृत्यु हो जाएगी तब भी जो राशि होगी उसको भुगतान हो जाएगा, या फिर जो अवधि बीत जाएगी तब भुगतान हो जाएगा। ये पॉलिसी किसके लिए होती है, तो पति पत्नी यानी कि हस्बैंड वाइफ होंगे, उनके जीवन पर साथ में रह सकते हैं, या पार्टनर्स होते हैं। तो आपने ज्वाइंट इंश्योरेंस पढ़ा होगा तो साझेदारी में, पार्टनरशिप में, फाइनेंशियल अकाउंटिंग में, तो वहाँ पर भी आपने देखा होगा कि ज्वाइंट में इंश्योरेंस लेते थे, तो उसी की बात की जा रही है, उसी तरह की पॉलिसी होती है। तो ये 6 प्रकार हो जाते हैं बंदोबस्ती पॉलिसी के। अब आ जाता है अवधि बीमा पॉलिसी, टर्म पॉलिसी। जैसे कि आप जानते ही थे, इसको टेम्परेरी इंश्योरेंस भी कहा जाता है और ये अल्पावधि के लिए होती है। कितनी होगी, 1 वर्ष से प्रायः 7 वर्ष तक के लिए ही इसको लिया जाता है। इसमें क्या रहता है कि अगर बीमादार की मृत्यु होने पर बीमित रकम का भुगतान किया जाता है, यानी बीमित अवधि में बीमादार की मृत्यु हो जाएगी तब तो इंश्योरेंस की राशि दे दी जाएगी, अगर मृत्यु नहीं होगी तो जो भी अमाउंट होता है वो समाप्त हो जाएगा और उसको कुछ भी नहीं दिया जाएगा, कोई भी रकम नहीं मिलती है। तो ये समझ लीजिए बंदोबस्ती पॉलिसी के बिल्कुल जस्ट अपोजिट होता है। ये बीमा केवल सुरक्षा प्रदान करता है, इसमें निवेश या बचत का तत्व नहीं होता। इसमें संपूर्ण मूल्य यानी कि जो सरेंडर वैल्यू होती है वो नहीं होगी। इसकी उपयोगिता सिर्फ किस तरह के लोगों के लिए है, जो अल्प अवधि के लिए सुरक्षा की व्यवस्था करना चाहते हैं, जिन्होंने किसी उपहार के रूप में धन दिया हो और उस उपहार पर 2 वर्षों के भीतर मृत्यु होने पर संपदा कर के लिए धन की व्यवस्था करना चाहते हैं, जो किसी ऋण के लिए प्रतिभूति देना चाहते हो, जो व्यवसाय अपने विशिष्ट कर्मचारियों की मृत्यु से आर्थिक हानि की पूर्ति के लिए या उस कर्मचारी का एक निश्चित अवधि का बीमा कराना चाहते हैं, इस पॉलिसी को प्रीमियम दर सबसे कम होती है। क्योंकि ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं होती, क्योंकि ये नहीं कहा जा सकता ना कि किसी व्यक्ति की कितनी आयु रहेगी, या जो बहुत ज़्यादा एज के लोग होते हैं उनके लिए ये पॉलिसी सही रहती है कि हाँ पता है जैसे कि किसी की बहुत ज़्यादा एज हो रही है, कोई बहुत बीमार है तब ली गई है, तो वहाँ पर थोड़ा आइडिया रहता है, वरना ये ज़्यादा प्रचलित नहीं होती है। तो जो अवधि पॉलिसियाँ होती हैं वो भी आपकी 4 प्रकार की रहती हैं। पहला हो जाता है द्विवर्षीय अस्थायी बीमा policy, 2 year temporary assurance policy. ये क्या होगा, नाम से क्लियर हो रहा है कि 2 वर्ष के लिए है, 2 इयर्स के लिए है। इसमें जो डॉक्टरी खर्च होता है यानी कि जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं वो बीमादार ही देगा। इसका प्रीमियम एक मुश्त में चुकाना होता है, यानी एक बार में ही पूरा जो भी राशि होती है वो चुका दी जाती है। 2 वर्षों के भीतर अगर जो बीमा करा रहा है उसकी मृत्यु हो जाएगी तो रुपया दे दिया जाएगा। अगर संविदा समाप्त हो जाती है, उसकी मृत्यु नहीं होती है, तो जो भी कंपनी है या जो कॉर्पोरेशन है वो अपने दायित्वों से मुक्त हो जाती है। परिवर्तनीय अवधि policy, convertible term assurance policy, इसमें क्या रहता है, ये पॉलिसी 5, 6 अथवा 7 वर्षों की अवधि के लिए ली जाती है। इसमें बीमादार को ये विकल्प दिया जाता है कि वो चाहे तो बीमा अवधि पूरी होने के 2 वर्ष पूर्व इस पॉलिसी को किसी भी जो परमानेंट पॉलिसी है, जो आजीवन वाली हो या फिर बंदोबस्ती पॉलिसी, उसमें कन्वर्ट करा सकता है। फिर आ जाएगा ह्रासमान अवधि पॉलिसी, डिमिनिशिंग टर्म पॉलिसी। इसमें क्या रहता है, ह्रासमान है यानी घटती हुई, तो इसमें क्या रहेगा कि प्रतिवर्ष बीमा की रकम एक पूर्व निश्चित दर के अनुसार घटती जाती है और अंत में आते आते क्या होगा, शून्य हो जाएगी, क्योंकि लास्ट में कुछ देना तो होता ही नहीं है। अगर बीच में ही डेथ हो जाएगी तब तो चुकाना है, अदरवाइज तो अगर पूरा संविदा हो ही जा रही है उस वक्त मृत्यु नहीं होती तो कुछ भी नहीं देना, तो धीरे धीरे जाकर के ये क्या होता है, शून्य हो जाती है। इसीलिए इसको डिक्रीजिंग टेम्परेरी अश्योरेंस भी कहते हैं। इसमें प्रीमियम की दर सबसे कम रहती है। फिर आ जाएगा नवकरणीय अवधि पॉलिसी, रिन्यूएबल टर्म पॉलिसी। इसमें क्या रहता है, इसमें बीमादार को सुविधा दी जाती है कि अवधि पूरी होने के पूर्व बीमा कंपनी को सूचित करने पर अवधि बीमा को कुछ अतिरिक्त काल के लिए बिना डॉक्टरी जांच कराए ही चालू रखा जा सकता है। यानी कि वो चाहे जैसे 2 वर्ष के लिए ली गई है, वो चाहे तो 2 वर्ष की अवधि को बढ़ा भी सकता है। तो ये हो जाएंगी आपकी जो टर्म पॉलिसीज होती हैं वो। उसके बाद है पॉलिसियों की प्रकारों का वर्गीकरण, तो ये आपका दे रखा है, वही चीज़ें हैं एक साथ बता दी हैं, तो आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको एक बार में याद हो जाएगा। आजीवन बीमा, बंदोबस्ती बीमा और अवधि बीमा। तो आज के वीडियो में हमने पढ़ा कि जो life insurance policies होती हैं कितने तरह की होती हैं। नेक्स्ट वीडियो में इससे आगे हम पढ़ेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को नया सब्सक्राइब कर दीजिएगा और फिर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। Thank you.